आप सुन रहे हैं सहर विद kamini khanna.
ॐ हों जुं स ॐ भूर्भुवः स्वः ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्युर्मुक्षीयमामृतात्। ॐ स्वः भू भू ॐ स जुं हों ॐ। Mahamrityunjay के इस जाप से इंसान के जीवन की रक्षा होती है, हर संकट से उसको छुटकारा मिलता है और वो खुद को सुरक्षित पाता है। सुप्रभात सुप्रभात सुप्रभात। मैं कामिनी खन्ना सितंबर महीने के आखिरी दिन की आपको देती हूँ ढेर सारी शुभ मंगल कामनाएं और अक्टूबर का आगाज करते हैं हम। Good morning, good morning and very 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 good morning. आज सोमवार 30 सितंबर 2024, चंद्रमा सिंह राशि में अहोरात्र नक्षत्र है शुक्र का, पूर्वा फाल्गुनी अहोरात्र, सोम प्रदोष है आज, मासिक शिवरात्रि है और त्रयोदशी श्राद्ध है आज। थोड़ी ही देर में हम जानेंगे। देखिए आज एक अजीब सी बात आपसे चर्चा करने वाली हूँ कि शनि मार्गी हो रहे हैं नवंबर महीने में। अब हम अक्टूबर में जानेंगे कि एक महीना पहले वो धीमे धीमे अपना बुरा असर छोड़ेंगे, तो कौन सी राशि को कौन सी राहत मिलने वाली है, इसकी चर्चा करेंगे हम।
मेष राशि,
तो शनि महाराज आपको धन से रिलेटेड बड़ी समस्या दे रहे थे, केसेस विवाद आप पर पड़ रहे थे और साथ साथ वीक फील कर रहे थे, तबीयत खराब थी। यही नहीं, आपको ब्लड से रिलेटेड समस्याएं, चोटें वगैरह भी बहुत तकलीफ दे रही हैं। और मुझसे कमेंट में शेयर कीजिएगा कि कामकाज ठीक नहीं चल रहा है, ये बात सच है क्या?
वृषभ राशि,
आपके लिए शनि महाराज का ये वक्री हो जाना, कामकाज का विलंबित हो जाना, पिता की तबीयत खराब हो जाना, खर्चे अनाप शनाप, विवाहित जीवन में कलह क्लेश और किसी भी प्रकार का व्यापार में उन्नति का ना दिखना, क्या ये मैं सही कह रही हूँ?
मिथुन राशि,
मिथुन राशि के लिए अब शनि महाराज यात्राओं पर ले गए तो आश्वस्त रखा, लेकिन अपने कुछ कामों में उन्होंने आपका धन ही नहीं आने दिया। आपको हर प्रकार से लोन्स वगैरह लेने पे परस्यू किया। समझदार हैं आप, क्या आपने लोन नहीं लिया और बचे रहे आप। मुझसे शेयर कीजिएगा आप क्या आपने ऐसा किया।
कर्क राशि,
आपके लिए शनि महाराज ने क्या किया, कामकाज को विलंबित कर दिया, झगड़े करा दिए कार्यस्थल पर और जमीन जायदाद से रिलेटेड, पिता से रिलेटेड काम विलंबित किए। साथ साथ में आपको मानसिक रूप से बेचैन किया।
सिंह राशि,
शनि महाराज क्या कर रहे थे, आपके कामकाजों की गति को रोक रहे थे। वहीं पर घर में सुख सुविधा इन्होंने खत्म कर दी थी, हेल्पर से मचमच और वाहन और साथ में प्रॉपर्टी से रिलेटेड परेशानियां।
कन्या राशि,
शनि महाराज ने क्या किया, आपकी तबीयत जो है वो गड़बड़ कर दी, आपके व्यवसायिक पार्टनर, विवाहित जीवन के पार्टनर के साथ अनबन कर दी। वहीं यात्राओं में आपको खूब दुख दिया और आप डरे भी, आपने किसी प्रकार खुद को संभाला।
तुला राशि,
वक्री शनि आपको तंग करते रहे। आपके विवाहित जीवन में छोटा जो बच्चा है सेकंड नंबर का, उसकी प्रॉब्लम रही, धन संचित नहीं हुआ, परिवार में बेचैनी रही,
वृश्चिक राशि,
पैसे की आवक नहीं हुई, बड़ी मेहनत की, पूरा साल पैसे की कमी में काटा। वहीं पर विरोधी उठ खड़े हुए, बेचैन रहे, तबीयत खराब रही,
धनु राशि,
मानसिक बेचैनी कार्ड्स पर थी और वहीं पर प्रेम संबंध में खराबी, खर्चे अनाप शनाप और खुद के दिमाग पर कंट्रोल नहीं। क्या ऐसा हुआ कि नहीं, बताइए मुझे।
मकर राशि,
घर में बेचैनी, माता पक्ष की तबीयत खराब, वाहन, प्रॉपर्टी से रिलेटेड कई समस्याएं और वहीं पर आपके कई काम जो केसेस विवाद से रिलेटेड थे वो भी अटके हुए थे।
कुंभ राशि,
एक तो साढ़े साती, ऊपर से शनि का वक्री होना, लेकिन आपको कर रहा था सपोर्ट, तो कुछ कमी आई थी बेचैनी में, कुछ कमी आई थी जो पहले यात्राओं में बहुत तकलीफ हो रही थी और जो काम एकदम ही स्लो हो गया था तो थोड़ी आपने गति बढ़ाई, लेकिन अभी भी अड़चने तो बहुत ज़्यादा हैं। खाना पीना दवाइयाँ यात्रा में साथ लेकर जाएं।
मीन राशि।
परिवार में बेचैनी, वहीं पर संचित धन का ना होना, कार्यों में विलंब, निकले कार्य के लिए यात्राओं पर तो उसमें आपको परेशानी, ये सब दिखता है और अनाप शनाप खर्च, ये आपने भोगा है कि नहीं, ये मुझे बताइएगा। शनि महाराज कहते हैं कि बहुत ज़्यादा कठोर और न्यायप्रिय दंडप्रिय होते हैं। किसको दंड देंगे वो? जो खुद एक्सरसाइज करेगा, योगा करेगा, मेडिटेशन करेगा, प्राणायाम करेगा, ज़्यादा बोलेगा नहीं, घर परिवार का ध्यान रखेगा, सामंजस्य से चलेगा, उसका कोई क्या बिगाड़ेगा? और कोई परिस्थिति आई तो भी वो इसमें से बाहर निकल जाएगा। God bless you, take care and good bye. आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और दिन को खुद ही शुभ बनाइए।
आई नई सहर।